तो गाइज पहले आप एक सिनेमेटिक वीडियो देखिए जो आपके स्क्रीन पे चल रहा हो, कैसा दिख रहा है, ठीक है। ये जो कुर्ता है ना मेरे में बाबा टाइप का फिट आ रहा है। अगर एक सिचुएशन सोचिए कि आपने कोई कुर्ता ऑर्डर किया अपने घर में पार्टी के लिए, शादी के लिए, फंक्शन के लिए, और आपको इस टाइप का फिट आए तो आप क्या करोगे उस टाइम। गाइज ये कुर्ता ना हमने बड़ी जल्दी में ऑर्डर किया था छठ पूजा के लिए, लेकिन ये डिलीवर हुआ नहीं, तो हमने इसको ऑर्डर किया, लेकिन इसकी फिटिंग आप देख रहे हैं कैसी आई है। लेकिन मैं आपको उस प्रॉब्लम से बचा लूँगा कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे ना तो मैं आपको रिकमेंड कर दूंगा कि ये कुर्ता आपको किस टाइप, किस साइज़ में खरीदिएगा तो फिट आएगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो में आगे बढ़ते हैं, और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। ऐसे काफ़ी वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पर लेके आते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस कुर्ते की लेते हैं SIZE CHART के मेजरमेंट और देखते हैं कि ये कुर्ता इतना ढीला क्यों हुआ मेरे में। तो गाइस ये अपना कुर्ता और ये अपना हथियार, तो हम लोग करने वाले हैं इसका SIZE CHART का मेजरमेंट, क्योंकि ये कुर्ता ना है मेरे में बाबा टाइप का फिट हो रहा है। तो चलिए देखते हैं कि इसकी SIZE CHART जो है वो कैसी है और इसकी चेस्ट वेस्ट जो है अपने को कितना देखने को मिलती है, ठीक है। क्योंकि जब आप परचेज करो, अगर आपको मटेरियल और क्वालिटी के बारे में जानना है ना तो हमने वीडियो ऑलरेडी अनबॉक्स कर दिया, उसको जाके आप जरूर चेकआउट करिएगा। तो यहाँ पर हम इसकी मेजरमेंट लेंगे और कट टू कट हम मेजरमेंट लेंगे। तो यहाँ पे अपने को, क्योंकि थोड़ा सा ये सिल्क है तो यहाँ पर 23 देखने को मिल रहा है, यानी कि 46 साइज का चेस्ट, ठीक है। इसका चेस्ट जो है 46 है, तभी साला इतना मेरे को ढीला आ रहा है। 46 इसका चेस्ट है। अब बात करेंगे कि जो इसकी लेंथ तो कोई मैटर नहीं करता कुर्ते में, लेंथ इसकी अच्छी है। तो हम लोग यहाँ बात करेंगे इसके शोल्डर की, कि शोल्डर भी मेरे में बड़ा है, तो वो देखते हैं वो कितना इंच का शोल्डर है। शोल्डर अपने को 19 एंड हाफ मिल रहा भाई, तो मेरे हिसाब से तो 1.5 इंच शोल्डर भी तो ज़्यादा बड़ा है, इसीलिए तो ढीला आ रहा है। 19 इंच का शोल्डर है। बाकी अगर स्लीव्स लेंथ की बात करें तो चलिए वो तो चल जाएगा, मोड़ के आदमी पहन लेगा, बट यहाँ पे मैं मेजरमेंट ले लूँ तो 23 एंड 24 समझ सकते हैं, एक इंच इसमें भी बड़ा है, ठीक है। 24 का स्लीव लेंथ है। अब आ जाता है इसके पायजामे के ऊपर, क्योंकि पायजामा भी है ना कि इसकी तो चलो कमर में तो स्पेस काफ़ी रहती है, लेकिन यहाँ पे जो काफ पार्ट है ना इस पे काफ़ी सारे लोगों को ये पकड़ सकता है, क्योंकि अगर आपके काफ हेल्दी हैं तो आपको पकड़ सकता है। तो मैं मेजरमेंट ले लूँ, आप अपने काफ मेजरमेंट ले लीजिएगा। तो 13 इंच की अगर आपकी काफ है तो आपको ये ए, आराम से फिट आ जाएगा। अगर उससे छोटी है तो कोई बात नहीं, बढ़िया से थोड़ा सा रिलैक्स टाइप का फिट आएगा। बाकी यहाँ पे मटेरियल इसकी आप देख सकते हैं, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इस टाइप से कुछ है, सिल्क और कॉटन मिक्स है, थोड़ा सा फिनिश अपने को अच्छा मिल जाता है, ग्लॉसी फिनिश है, क्वालिटी सही है। कलर इसमें काफ़ी सारे और भी अवेलेबल होंगे, आप जाके उनको चेकआउट कर सकते हैं। बटन में पैटर्न अच्छा मिल जाता है, यहाँ पे चलिए इसके फिटिंग एंड ऑल के बारे में डिटेल से बात करते हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा।
हुआ मेरे में।
तो गाइस आई होप आपने देख लिया उस वाले पार्ट को। अब आ जाते हैं कंक्लूजन पे। तो गाइस सबसे पहले कंक्लूजन पे आएंगे जो हमने मेजरमेंट ली है उस पर। यहाँ पे चेस्ट हमने पाया कि 46 मिल रहा है, ठीक है, थोड़ा सा और स्ट्रेच होगा तो 47 ही पकड़ लीजिए। शोल्डर जो है 18 पॉइंट, शोल्डर जो है 19.5 मिल रहा है और जो स्लीव लेंथ है वो 24 है, वो चलिए वो चल जाएगी। लेकिन अगर बात करें ना मेरे बॉडी टोर्सो के हिसाब से ये मेरे में काफ़ी ढीला है, क्योंकि मेरा बॉडी टोर्सो 38 है और कहाँ 47 पकड़ लीजिए तो ढीला होना बनता है, तो कोई बात नहीं। अब हम लोग देखेंगे इसके SIZE CHART पे कि मिस्टेक कहाँ हुई है। तो गाइज मैंने इसको 42 ऑर्डर कर दिया था, तो मुझे लगा 42 मतलब 42 चेस्ट होगा और मेरा 38 है तो 42 4 इंची का बफर कुर्ते में रखना चाहिए जहाँ से कंफर्टेबिलिटी अपने को मिले। लेकिन हुआ क्या कि अगर इसकी आप SIZE CHART पे नज़र डालोगे ना तो आपको पता चलेगा, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि ये जो हमने 42 साइज में ऑर्डर किया है ना, इसकी जो चेस्ट है यहाँ पे आप देख रहे हैं चेस्ट जो है 47 है, यानी कि हमने SIZE CHART को रिफ़र नहीं किया था, इसके कारण ये गलती हो गई। कोई बात नहीं। यहाँ पे आप बाकी जो स्लीव लेंथ एंड ऑल की भी लंबाई देख सकते हैं, काफ़ी सारे ये जो डिफरेंट डिफरेंट साइजेज यहाँ पे अपने को देखने को मिल रही है। डिफरेंट कलर्स की बात करें तो डिफरेंट कलर्स भी यहाँ पे अपने को अवेलेबल देखने को मिल रहे हैं। और प्राइस की बात करें तो 697 प्राइस के हिसाब से ये वर्थ है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम आ जाएंगे कंक्लूजन के ऊपर कि अगर आपका चेस्ट 38 है तो आप किस साइज़ के लिए जाओगे, यानी, यानी मुझे किस साइज़ के लिए जाना चाहिए था। तो मुझे जाना चाहिए था इसका ब्रांड का जो थर्टी एट, थर्टी सिक्स साइज़ है ना उसके लिए जाना चाहिए था। तो जो अभी तो यहाँ पे अवेलेबल नहीं दिख रहा है। तो अगर 38 की बात करें कि 38 में कितना चेस्ट मिल जा रहा है, तो 38 में अपने को 43 चेस्ट मिल रहा है। तो ये भी थर्टी एट जिसका चेस्ट है उनमें आराम से ये आ जाएगा। थोड़ा सा आप अंदर टी शर्ट शर्ट डाल के पहनोगे या वेस्ट डाल के पहनोगे तो आपको ये ठीक दिख जाएगा। तो 38 के लिए आप जा सकते हैं। तो जो ऑप्शंस हैं यहाँ पे अभी भी अवेलेबल नहीं है, बट आप डिफरेंट कलर्स में जाओगे तो आपको अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बात करेंगे जो ज़्यादा हेल्दी होंगे, तो जैसे कि मान लीजिए आपका चेस्ट थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव है, यानी कि तो आप इसके 40 नंबर साइज़ के लिए जा सकते हैं। स्किनी बंदों के लिए ये ज-, नहीं है, खासकर कुर्ता जो होता है ना अपने येल्डर जो होते हैं, बड़े जो होते हैं उनके लिए ही होता है, तो उनके लिए आप यहाँ से जाके SIZE CHART को देख के यहाँ पे ले सकते हैं। यहाँ पे अगर SIZE CHART की कन्फर्म, यहाँ पे SIZE CHART की अगर हम एक्यूरेसी की बात कर देना तो अपना जो 42 था और ट्वेंटी सेवन, फोर्टी सेवन था, इस हिसाब से SIZE CHART अपना एक्यूरेट होने वाला है। डिफरेंट डिफरेंट आप साइजेस देख सकते हैं, ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई कमेंट की कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बता दीजिए, मैं आपको वहाँ पे सजेस्ट कर दूंगा कि कौन सा साइज आपके फादर के लिए, ब्रदर के लिए, हस्बैंड के लिए फिट आएगा। क्वालिटी तो मैंने आपको पास से दिखाई दिया। अगर आपका कोई कमेंट क्यूरी कंफ्यूजन है नीचे कमेंट सेक्शन में स्वागत है। वीडियो अच्छा लगा हो, यहाँ तक वीडियो को देख रहे हैं ना, लाइक कर दीजिए, एक प्यारा सा थोड़ा सा अच्छा सा कमेंट कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्त फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, उनको भी थोड़ा हेल्प हो जाए। और आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नए और धमाकेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रान, अलविदा, मसाला, take care and do whatever you want और माय लवली फ्रेंड।